दिल है कि मानता नहीं, Fundamental Analysis करने का मन अभी भी करता होगा आपका, कोई बात नहीं। अगर फिर भी आपका Fundamental Analysis करने का मन करता है तो कौन सी कंपनीज के ऊपर आप Fundamental Analysis कर सकते हैं जहां पे बचने का स्कोप रहेगा, खुदा ना खास्ता आप फंस जाएं तो, तो उसके बारे में इस वीडियो में मैंने कुछ जानकारी दी है। और साथ में मैंने ये भी कोशिश करा इस वीडियो में बताने का कि मैं Fundamental Analysis ये नहीं कह रहा कि Fundamental Analysis वर्थलेस है, मगर मैं ये कहने की कोशिश करता हूं कि Fundamental Analysis से जो आप ऑब्जेक्टिव अचीव करना चाहते हैं वो ऑब्जेक्टिव अचीव नहीं हो पाएगा। एनीवेज, ये वीडियो आप देखेंगे तो शायद आप इस वीडियो के बाद ये कह पाएंगे कि हाँ यार, अपने को लगता है कि Fundamental Analysis जो हम करते आए हैं या जो समझते आए हैं या जो सुनते आए हैं उससे हट के हमें एक बार प्राइस एक्शन समझना चाहिए। कहीं पे भी Fundamental Analysis के नाम पे मेरा कहने का मतलब ये नहीं है कि रेवेन्यू ग्रोथ या प्रॉफिटेबिलिटी ग्रोथ या एफआईआई का कितना पार्टिसिपेशन है, यानी कि फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स का कितना पार्टिसिपेशन है इस कंपनी के शेयर में, या प्रोमोटर्स की कितनी होल्डिंग है, या मैनेजमेंट का क्या विजन है, या डेट टू इक्विटी रेशियो क्या है, या कितना कैश सरप्लस है। ये सब चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है और कभी भी मैंने ये नहीं बोला कि ये चीजें इंपॉर्टेंट नहीं है। यानी कि मेरा कहने का मतलब यह है कि Fundamental Analysis करने का कोई फायदा नहीं है, मगर मैंने ये नहीं बोला कि ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट नहीं है। कायदे से Fundamental Analysis में जब आप ये सारी चीजें अगर देख रहे हैं तो एक चीज तो डेफिनेटली आप इंश्योर करने की कोशिश कर रहे हैं कि ये जो कंपनी का शेयर है इसके डूबने के चांसेस आप कम देख रहे हैं अगर इनकी जो सारे आंसर्स हैं वो अच्छे स्टेज या अच्छे पाथ पे हो। यानी कि अगर प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ रही हो, रेवेन्यू ग्रोथ बढ़ रहा हो, प्रोमोटर्स की होल्डिंग ज्यादा हो, प्रोमोटर्स ज्यादा डिसइन्वेस्टमेंट ना कर रहे हो, एफआईआई पार्टिसिपेट करना चाहता हो, म्यूचुअल फंड भी यानी कि डीआईआईज भी होल्ड करना चाहते हो, या डेट टू इक्विटी भी एप्ट हो, कैश रिजर्व्स हो और एक्सपेंशन प्लान्स हो, मैनेजमेंट का विजन हो, ये सब चीजें इंश्योर करेगा कि ये कंपनी कंपनी के तौर पे बढ़ेगी। मगर ये चीजें ये इंश्योर ये नहीं कर सकता कि इसका शेयर प्राइस जो है वो मल्टी बैगर बन जाएगा या शेयर प्राइस बढ़ेगा। यानी कि आप ये सारे एनालिसिस से सिर्फ ये इंश्योर कर सकते हैं कि as a company model, as a business model ये कंपनी डेफिनेटली चलेगी एंड इसका शेयर डूबने के चांसेस कम है। मगर इसका मतलब ये नहीं है कि शेयर 40-50% नहीं टूट सकता, ये आप इन सारी चीजों से इंश्योर नहीं कर सकते, इसलिए वहां पे Fundamental Analysis लैक करता है।
इसी में अगर हम सेकंड एक इंपॉर्टेंट पॉइंट समझें, जहां अगर आपको Fundamental Analysis अगर करना भी है तो आप अगर करना चाहते हैं तो हिंदुस्तान की 20-30 कंपनीज जो टॉप कंपनीज हैं, यानी टॉप लार्ज कंपनीज, यानी कि जिसको मैं 20-30 ब्लू चिप्स बोलूंगा, उसके ऊपर आप Fundamental Analysis करके अगर पैसा लगाते भी हैं, इन्वेस्ट भी करते हैं, तब भी शायद आप बच जाएंगे। मगर आप अगर Fundamental Analysis की एक गलती स्मॉल कैप या मिड कैप या वो जो 20-25 जो लार्ज कैप के अलावा जो लार्ज कैप है, अगर आप उनके ऊपर एक गलती करेंगे इस उम्मीद में कि शायद ये शेयर्स हमारे मल्टी बैगर्स बन जाएंगे, तो मल्टी बैगर का पता नहीं मल्टी बैगर बना सकता है। रीजन क्या है कि जो 30-40 इयर्स पहले जब हम ऐसी चीजें करके कई छोटी-छोटी कंपनियों में हमने पैसा बनाया और जो आज बहुत बड़ी-बड़ी कंपनियां बन गई, वो evolution of the world economy different path पे थी, evolution of Indian economy different path पे थी, evolution of markets different path पे था। आज, आज स्पेकुलेटिव एक्टिविटी मार्केट्स में मल्टी डायमेंशनल बढ़ गई है। आज वॉलेटिलिटी फाइनेंशियल वर्ल्ड में मल्टी डायमेंशनल बढ़ गई है। आज वर्ल्ड की इकोनॉमी और हिंदुस्तान की इकोनॉमी एक ट्रांजिशन के फेज से गुजर रही है और ट्रांजिशन के फेज में नॉर्मली जो छोटी कंपनी, स्मॉल मिड कैप या जो कुछ खास ब्लू चिप ना हो, उनके लिए सस्टेन करना भी चैलेंज हो सकता है। एंड वर्ल्ड की इकोनॉमी कैसे ट्रांजिशन हो रही है और इंडियन इकोनॉमी कैसे ट्रांजिशन हो रही है, एक वीडियो मैंने स्पेसिफिकली बनाई है और मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके उस वीडियो को भी देख लें ताकि आपका मेंटल अलाइनमेंट हो जाए। उसी के तहत अगर आप टॉप 20-25 कंपनीज में अगर आप लगा लेते हैं ये सो कॉल्ड Fundamental Analysis करके, तो इसका मतलब ये जरूर है कि आपके पैसे नॉर्मली डूबेंगे नहीं। मगर ये इंश्योर नहीं हो सकता कि आपके जो शेयर्स हैं, जो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनीज, जो 20-30 कंपनीज हैं, उनके शेयर प्राइस 20-40% नहीं टूटेंगे। जब भी डाउन ट्रेंड आता है मार्केट में, बड़ी सी बड़ी कंपनी चाहे फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग भी हो, चाहे उसका बिजनेस मॉडल बहुत रॉबस्ट हो, टू बिग टू फेल हो, मगर शेयर प्राइस उसके 30 से 40% टूटते हुए दिखे हैं आपको। और आप जब भी क्राइसिस आया है वर्ल्ड में, आप हमेशा आप वो सारे शेयर्स को देख सकते हैं। मगर हाँ, एक बात सच्ची है कि over a period of time normally in companies में आपका पैसा थोड़ा बहुत बन जाता है। मैंने रिटर्न वाव नहीं बोला, मगर मैं ये कह रहा हूं कि थोड़ा बहुत रिटर्न बन जाता है, क्योंकि आपने कभी चेक नहीं किया तो आपको लगता है मल्टी बैगर बन जाता है। मगर उस केस में मैं एक बार रिपीट कर देता हूं कि अगर आपके पास कोई शेयर 2008 से पहले था तो बट ऑब्वियस है आपका जो शेयर है कोई भी कंपनी का नॉर्मली मल्टी बैगर बन गया होगा। मगर 2008 के बाद अगर आपने मार्केट में पार्टिसिपेट किया है तो नॉर्मली ऐसे मल्टी बैगर्स आपको देखने को नहीं मिलेंगे, क्योंकि transition of the world economy हुआ, ट्रांजिशन ऑफ इंडियन इकोनॉमी हुआ, जिसके बारे में मैंने बताया कि आप वीडियो को देख सकते हैं।
अब यहां पे इसका मतलब यह है कि अगर हम लार्ज कैप कंपनीज जो मैं टॉप 20-30 की बात कर रहा हूं, वहां पे एटलीस्ट हम सेफ हैं, over a period of time बच जाएंगे। क्योंकि रीजन क्या है कि जब 1991 में न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी बनी हिंदुस्तान की, तो टॉप 20-30 कंपनीज हिंदुस्तान का जो टोटल कॉर्पोरेट प्रॉफिट्स था उसका 15% कंट्रीब्यूट करते थे। यानी कि इंडिया में जितने भी स्मॉल, माइक्रो या माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज की अगर हम बात करें and plus the corporate world, यानी कि जितने भी कॉर्पोरेट्स का जो प्रॉफिट था उसका 15% टॉप 20-25 कंपनीज कंट्रीब्यूट करती थी 1991 में। धीरे धीरे करके 2001 तक ये रेशियो 15% से 30% हो गई। अंदाजन 2010-14 के आसपास ये अंदाजन 60% के करीब हो गई। अंदाजन 2020 के बाद अगर हम देखें जस्ट रिसेंटली तो ये रेशियो अंदाजन ऑलमोस्ट 80% हो गई। यानी कि जो हिंदुस्तान का टोटल कॉर्पोरेट प्रॉफिट्स बनता है micro, small, medium and large enterprises का, उसका जो 80% कॉर्पोरेट प्रॉफिट्स है वो top 20-30 companies, large companies contribute करती हैं। और याद रहे इंपॉर्टेंट, ये सेम कंपनीज नहीं है। 1991 में जो कंपनीज की लिस्ट थी और जो 2022 में जो लिस्ट है वो सेम लिस्ट नहीं है। कई ऐसी कंपनीज थी जिनका कंट्रीब्यूशन होता था, आज वो उस लिस्ट में नहीं है। और इसलिए मैं कहता हूं कि over a period of time normally ये कंपनीज आपको पैसा बना देती हैं, क्योंकि ये हिंदुस्तान के टोटल कॉर्पोरेट प्रॉफिट्स में बहुत बड़ी कंपनी है। उनमें से कई कंपनीज अभी भी जिंदा हैं, मगर कई कंपनीज जो चली गई हैं, जो हट गई हैं, उनका क्या? उसमें तो आप मल्टी बैगर या रिटर्न जो मॉडेस्ट रिटर्न था वो भी नहीं बना पाए। और इसीलिए मैं कहता हूं कि Fundamental Analysis करके जब हम लार्ज कंपनीज यानी कि जब बड़ी-बड़ी कंपनियों में पैसा लगाते हैं तो थैंकफुली हम इंडियन इकोनॉमी के ऊपर बेट कर रहे हैं, और इंडियन इकोनॉमी सिंस बढ़ रही है तो over a period of time वो जो top contributors of the corporate profits of Indian economy हैं वो भी बढ़ जाते हैं, इसलिए वो मॉडेस्ट रिटर्न तो पक्का दे देंगे। मगर याद रहे, मॉडेस्ट रिटर्न देंगे, एक्सेप्शनल रिटर्न नहीं दे सकते, क्योंकि उसके लिए आपको टाइमिंग भी समझना पड़ेगा, क्योंकि हर सेक्टर और हर शेयर, चाहे लार्ज कैप हो, चाहे मिड कैप हो, चाहे स्मॉल कैप हो, हमेशा नहीं चलता। अब इसका मतलब ये, अगर लेटर से आपका फिर भी मन करता है कि यार अगर मॉडेस्ट रिटर्न ही बनता है फिर फायदा क्या हुआ, तो हम उसमें ज्यादा रिटर्न कैसे बना सकते हैं, उसके लिए हमें प्राइस एक्शन समझना पड़ेगा, क्योंकि प्राइस एक्शन हमें यह बताता है कि कब निकलना जरूरी है, कब घुसना जरूरी है मार्केट में। यानी कि अक्टूबर 2021 के पीक में हमें निकलना जरूरी था। एंड ये मैंने कई बार चीख चीख के बताया है मार्केट में कि अब निकलने का टाइम आ गया है। सिमिलरली जहां 2020 का जनवरी फरवरी था और जहां पे कोविड क्राइसिस फैल रहा था, वहां पे निकलना जरूरी था।
सिमिलरली 2016 में या 15-16 के आसपास अगस्त सितंबर में वहां पे फिर निकलना जरूरी था। और आप ये सोच रहे होंगे क्या ऐसा पता लग सकता है कि यहां पे निकलना जरूरी और यहां पे घुसना इंपॉर्टेंट है? डेफिनेटली अगर आप ये सीखेंगे तभी आप समझेंगे कि यार वाकई में हम ये चेक कर सकते हैं कि कहां पे निकलना जरूरी है और कहां पे घुसना जरूरी है और कहां पे किस किस शेयर में, किस किस सेक्टर में, किस किस कंपनी में कब कब लगाना जरूरी है और कब कब निकलना जरूरी है। यहां पे पीक्स और बॉटम्स कोई नहीं बता सकता, मगर बाइंग एंड सेलिंग जोन बताना आसान है अगर आप समझेंगे, जिसके लिए एक और वीडियो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कि बाइंग एंड सेलिंग जोन्स पहचानना सीखें। और इसके लिए मैं चाहूंगा कि आप प्राइस एक्शन को सीखें और ये फंडामेंटल फंडामेंटल के ऊपर जो आप टाइम वेस्टेज, कॉस्ट वेस्टेज करते आए हैं उसको थोड़ा साइड पे रखिए थोड़ी देर के लिए। छह महीने प्राइस एक्शन के ऊपर कंसंट्रेट कीजिए तो आपको रियलिटी पता लगेगी जो मेरे मन में है, जो मैं कहना चाहता हूं।
मैं उम्मीद करता हूं कि आज की वीडियो के बाद आपको ये भी समझ आया होगा कि मैं Fundamental Analysis के जो पैरामीटर्स हैं नॉलेज के पर्सपेक्टिव से बड़े इंपॉर्टेंट हैं, उस कंपनी के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है, मगर कंपनी के पर्सपेक्टिव यानी कि बिजनेस मॉडल के पर्सपेक्टिव तो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, शेयर प्राइस के लिए इंपॉर्टेंट हो या ना हो वो आप गलत बेटिंग कर रहे हैं। और साथ में अगर आपको ऐसी बेटिंग करनी भी है, Fundamental Analysis के बेसिस पे करनी भी है, तो आप कौन सी सेट ऑफ कंपनीज के ऊपर करेंगे वो मेरा बताने की एक कोशिश थी। ये जो सीरीज है ना, जो Myths है, Misconceptions हैं या जो Mistakes हैं जो हम Financial Planning या Portfolio Building में आज तक करते आए हैं, इसका पर्पस ये है कि कौन-कौन सी ऐसी गलतियां हैं जो आज तक हम करते आए हैं वो ना करें। क्योंकि बचपन से लेके अब तक बड़े जो होते हुए हमारे जो वेल विशर्स हैं उनकी कोशिश ये रहती है कि हमें ये बताते रहें, समझाते रहें, ये गलती मत कर लेना, ये गलती मत कर लेना, क्योंकि उनका मानना है कि जैसे जैसे हम बड़े होंगे, मैच्योर्ड होंगे, तो क्या करना है यानी कि what to do and कैसे करना है यानी कि how to do, वो हम खुद सीख जाएंगे। मगर ये जो Financial Planning और Portfolio Building है ना, ये हम खुद नहीं सीख सकते बड़े होके, मैच्योरिटी से नहीं सीख सकते। इसके लिए हमें टेक्निकल एक्सपर्टीज, हैंड होल्डिंग के साथ लाइव मार्केट में जब समझेंगे तो ही समझ आएगा कि क्या करना चाहिए और कैसे करना चाहिए। जिसके लिए मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप एक बार हमारे साथ पोर्टफोलियो एजुकेशन सर्विसेज में एटलीस्ट 6 मंथ्स गोल्ड वर्जन में जुड़ के देखें। आप अगर 6 महीने जुड़ेंगे तो आप उसके बाद रिपेंट नहीं करेंगे, आपको ये पता लगेगा कि वाकई में मार्केट कैसे बिहेव करती है और वो जो लर्निंग होगी वो यूनिक होगी। ये एपिसोड यानी कि जो Myths, Mistakes and Misconceptions वाला है, ये हम हर सैटरडे अपलोड करते हैं एंड मैं उम्मीद करता हूं कि आप मेरे साथ हर सोशल मीडिया पे मेरे साथ कनेक्टेड हो चुके हैं। Thank you very much. नमस्कार है, जय हिंद है।